मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम नए टॉपिक के साथ मिल रहे हैं। आई होप सो कि पुराने टॉपिक आपको समझ में आ गए होंगे, क्योंकि उन्हीं टॉपिक के नॉलेज के बेस पर ही regulation of gene expression depend है। जैसे हमने लास्ट टॉपिक में लिया था सेंट्रल डोगमा, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन। आई होप सो कि आपको वो समझ में आएगा, आ गया होगा। अगर वो समझा है तो ही हम इस टॉपिक को समझ, समझ पाएँगे, क्योंकि सेंट्रल डोगमा जो प्रोसेस दी है transcription and translation, it is a basic process which process is applying in the cell metabolic activity. This process is also included in this regulation of gene. Actually regulation gene में जो होता है वो नथिंग बट सेंट्रल डोगमा ही होता है, मतलब ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन ही होता है, अलग से कुछ नहीं है। इसलिए आपको सेंट्रल डोगमा का ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन समझ में आ गया होगा, तभी आपको ये सारी चीज़ फिर से क्लियरली समझ में आएगी, नहीं तो फिर आपको कंफ्यूज हो जाएँगे। चलो आज हम प्रयास करेंगे, मैं सिर्फ इंट्रोडक्शन ही लूँगा, नेक्स्ट वीडियो में आपको फिर से समझना पड़ेगा और फिर, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो <clears throat> gene regulation of gene expression क्या होता है, हमने देखा, अ, सेंट्रल डोगमा के अंदर में कि ट्रांसक्रिप्शन होगा, वहाँ ट्रांसक्रिप्शन में डीएनए से यूजफुल कंटेंट का एमआरएनए बनेगा, बराबर। और एमआरएनए बनने के बाद वह एमआरएनए माइग्रेट होगा from nucleoplasm to the cytoplasm of the cell. Now in cytoplasm the translation, which is the last one topic, is done, in which the mRNA encoded information transfer or translated into the polypeptide chain which form the desired protein. This all process is comes under the central dogma, but regulation is the phenomena in which the desired gene is produced, uh, sorry, desired gene produce desired protein according to the metabolic पाथवे और we can say the requirement of metabolic of the cell. Cell की ज़रूरत के हिसाब से वो कैसे बनेगा, कैसे कंट्रोल किया जाएगा और को क्या-क्या चीज़ उसमें कंट्रोलिंग में होगी, उसको हम रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन में समझते हैं। मतलब हमने देखा कि डीएनए से एमआरएनए बन गया, चलो एमआरएनए से प्रोटीन पॉलीपेप्टाइड चेन बन गई, चलो हो गया ख़त्म। नहीं, ये बनी कैसे और इसको किसी ने रोका क्यों नहीं और ये बनती कैसे चली गई, कौन कौन सी चीज़ थी इसको बनाने में हेल्प करने वाले थे, ये इस रेगुलेशन में आता है। The multiple process, multi step process in which gene regulated and produce its product. बहुत सारी चीज़ होती है। हम अगर बोले कि कोई काम करना है, अगर आपको अगर हम एक आ, कुछ आंसर क्वेश्चन के आंसर भी लिखना है तो आप क्या सोचेंगे, मुझे तो पहले पढ़ना पड़ेगा, है ना। फिर लिखने के लिए आपको एक पेन भी चाहिए, अच्छा लिखेंगे कहाँ पर, एक कॉपी भी चाहिए। तो ये सारी हो गई एक्टिविटी, सारी चीज़ ज़रूरी है। वहाँ से एक भी चीज़ मिसिंग हो गई, पेन नहीं है तो लिखेंगे कैसे, पेन मिल गई, बुक नहीं है तो पढ़ेंगे कहाँ से, चलो बुक भी मिल गई तो कॉपी नहीं है, लिखेंगे किस पर। मतलब हर एक फैक्टर अपने लिए एक इम्पोर्टेंस होता है, है ना। In living cell gene expression itself result of structural protein. Gene expression cell के अंदर में क्या करता है कि एक हम जानते हैं कि हम जब हर ऑर्गेनिज्म एक छोटी सी सेल से स्टार्ट होता है आफ्टर जाइगोट फॉर्मेशन, वो धीरे धीरे एक सेल से दो, दो से तीन, जो तीन से सॉरी एक से दो, दो से चार, चार से आठ एंड सो ऑन। तो संख्या बढ़ेगी, नंबर्स ऑफ सेल बढ़ेंगे तो फंक्शन भी बढ़ते चले जाएगा। फिर धीरे धीरे टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है, फिर ऑर्ग ऑर्गन्स का स्ट्रक्चर फॉर्म होता है, फिर अपने अपने ऑर्गन अलग अलग काम करने लगते हैं। तो ये होता कैसे है? Itself gene regulate itself in cell structure with the help of making a structural protein. All these are required for different metabolic activity. हर एक प्रोटीन अपने अपने बेस पर अपने अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी में डिफरेंट होता है, सबके अलग अलग होते हैं। जैसे हम जानते हैं कि प्रोटीन से बने हैं हमारे नाखून, प्रोटीन से बने हैं हमारे बाल, लेकिन क्या दोनों सेम है? नहीं, क्योंकि वहाँ का फंक्शन यहाँ अलग है, नाखून का फंक्शन उंगलियों में अलग है, तो शरीर पे मौजूद बाल, हेयर्स, इनके फंक्शन अलग है। Means all these are required for different metabolic activity. These gene expression can be controlled. These ex-, gene expression can be controlled at various level such as transcriptional, post-transcriptional या ट्रांसलेशनल लेवल. ये मॉडिफिकेशन जब जीन एक्सप्रेशन में होगा तो वो अलग-अलग डिपेंड रहेंगे कि ट्रांसक्रिप्शन में क्या चेंज आएगा, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन में क्या चेंज आएगा, ट्रांसलेशन कैसा होगा, ये सबके अलग-अलग कंट्रोलिंग होते हैं। Gene expression can trigger on off, on off, जैसे होते हैं ना बटन ऑन ऑफ, बंद चालू, ट्रिगर उसको बोलते हैं ट्रिगरिंग। ऑन ऑफ कैसे होगा, कब कब होगा, बाय स्मॉल एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रा सेलुलर मेटाबोलाइट्स। वो सिस्टम जीन एक्सप्रेशन होगा, ट्रांसक्रिप्शन होगा या नहीं होगा, ट्रांसक्रिप्शन हो गया, एमआरएनए बन गया, तो ट्रांसलेशन होगा या नहीं होगा, ये सेल में मौजूद दूसरी एक्स्ट्रा और इंट्रासेलुलर मेटाबोलाइट्स पे डिपेंड करता है कि सेल को ज़रूरत नहीं है तो एमआरएनए बन गया ना, चलो ठीक है रहने दो सेल के अंदर में, ट्रांसलेशन नहीं होगा, ज़रूरत नहीं है तो ये सेल डिसाइड करेगी, उसमें मौजूद उसके मेटाबोलाइट्स डिसाइड करेंगे कि ट्रांसलेशन होगा या नहीं होगा। टर्न कंट्रोलिंग ऑन और ऑफ। I hope so कि आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि थोड़ा घुमावदार चीज़ है। आने वाला, अ, टॉपिक जो है उसका ओपेरॉन वो तो थोड़ा और ज़्यादा रहेगा, इसलिए ये समझ लेंगे तो आपको वो समझ में आ जाएगा। The development and differentiation of embryo into the adult organism. क्या बोलता है, मुझे तो बोला अभी कि एक सेल से दो, दो से चार, चार से आठ एंड सो ऑन। यही है development of embryo up to adult organism. It is a result of the coordinate regulations and और expression of several set of gene. ये ही जब होता है कि जब एक सेल से जब ऑर्गेनिज्म बन जाता है तो धीरे-धीरे उसमें बहुत सारी चीज़ें बदलाव होती है और हर एक जीन अपने अपने लेवल पर अपना अपना काम करेगा। जैसे एग्जांपल दिया मैंने आपका, आ, उंगलियों के नाखून और सर के बाल, है ना, हेयर्स, तो ये अपने अपने जगह पर काम करते हैं और धीरे धीरे ये अपने अपने तरीके से काम करना शुरू करते हैं। तो ये सेट ऑफ जीन्स, अलग-अलग सेट जीन्स के अपने जगह पर अपने अपने तरीके से काम करते रहते हैं और सेल की मेटाबोलाइट्स उसको कंट्रोल भी करती है। अगर इनमें गड़बड़ हो गई तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स अपने आप आती है स्टूडेंट्स। कभी-कभी इनमें जेनेटिक डिसऑर्डर भी पैदा हो जाते हैं, तो कभी-कभी कैंसर भी पैदा हो सकता है इनमें अगर गड़बड़ हो गई, इस वक्त गड़बड़ हो गई तब। Single mechanism exist for regulation of expression of different gene और सेट और जीन और different genes to required by different mechanism. एक मैकेनिज्म एक से अधिक डिफरेंट जीन एक्सप्रेशन को रेगुलेट और एक्सप्रेशन कराते हैं। कभी-कभी एक नहीं, सेट ऑफ जीन आल्सो, बहुत सारे जीन, एक जीन अपना एक्सप्रेशन भी करता है या एक साथ में एक सेट ऑफ जीन्स भी, और different genes are regulate by different mechanism, अलग-अलग तरीके से अलग-अलग मैकेनिज्म के बेस पर ये सारे सेट सिंगल रहे या मल्टीपल सेट ऑफ जीन रहे, रेगुलेशन और कंट्रोल एंड अपने अपने तरीके से कर पाते हैं। A set of genes will be switch on when they are necessary to metabolites for new substrate. अगर एक सबस्ट्रेट की ज़रूरत है, एक प्रोटीन की ज़रूरत है और वो प्रोटीन की ज़रूरत होगी तब वो मैकेनिज्म जीन एक्सप्रेशन का मैकेनिज्म स्टार्ट होगा। अगर ज़रूरत नहीं है तो वो स्टार्ट नहीं होगा, which is become a continue turn off, वो हमेशा बंद रहेगा। जब ज़रूरत होगी तभी वो ऑन होगा। और सेट ऑफ जीन्स और single set single genes which regulate itself whenever the cell requires its product. जब सेल को उसके पॉलीपेप्टाइड चेन की या प्रोटीन की ज़रूरत होगी तब वो एक्सप्रेशन होना शुरू होगा। नहीं ज़रूरत है तो कोई ज़रूरत नहीं। आपको पता है कि ठंडी शुरू हो रही है, है ना, तो आप पंखे की स्पीड कम कर देते हैं। क्यों? ज़रूरत कम है। गर्मियों में क्यों ज़्यादा होता है, फुल स्पीड होती है? क्योंकि ज़रूरत ज़्यादा होती है। वैसे ही सेल में भी अगर किसी चीज़ की या प्रोटीन की ज़रूरत है तो जीन एक्सप्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, ज़रूरत नहीं है तो जीन एक्सप्रेशन वहीं के वहीं स्टॉप रहेगा या ऑफ रहेगा। तो ये सेल की एक्टिविटी के अनुसार या सेल की रिक्वायरमेंट के अनुसार इनका सेट सिंगल या set of genes are regulated itself and controlled by cell metabolites extra और intra content. This all about the general of regulation of genes. ये सारी बातें हो गई रेगुलेशन ऑफ जीन्स की, कैसा होगा क्या होगा, इसको हम बेटर तरीके से जब हम पढ़ेंगे आगे में तो हमको ये शायद समझ में आ जाए उसके, लेकिन आपको पहले सेंट्रल डोगमा सारा स्टेप वाइज समझना पड़ेगा, तब आपको आगे समझने में मदद होगा। नाउ स्ट्रक्चर ऑफ ओपेरॉन. अब ये ओपेरॉन क्या है? ओपेरॉन मतलब a set of gene which regulate, controlled and coordinate by a cell itself.
Each operon is a set of genes. कितने हैं? सेट ऑफ जीन्स है। Which gene express regulations which includes structural gene, controller elements like the operator and promoter. एक ओपेरॉन मतलब क्या है? सेट ऑफ जीन है। मतलब मान लो, एक लेते हैं स्ट्रक्चर, एक, एक, एक डीएनए है ना, ये डीएनए है, ये डीएनए से क्या बनेगा? एमआरएनए है ना, एमआरएनए से हम इसको ट्रांसक्रि-, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। अब यहाँ बोला गया कि ये कैसे है? A set of, set of genes. इसमें बहुत सारे जीन्स के टुकड़े टुकड़े मौजूद हैं। मान लो इतने जीन्स के टुकड़े हैं, मतलब हर एक, हर एक first, second, third, fourth and fifth. अब एक a one two three four five, this five are the genes. ये अपने आप के, ये पांच जो बने हैं, ये पांच अपने आप एक एक एम आर एन ए समझ लो, समझने के लिए एक एक एम आर एन ए है, लेकिन साथ में जुड़े हुए कंटिन्यू है। तो ऐसे को कहेंगे set of genes which regulate for the particular, uh, function, but these are not uh, working independently. ये अपने अपने तरीके से अलग-अलग काम नहीं करेंगे। तो ये क्या करेंगे, सारे पांच के पांच जीन्स मिलकर एक काम करेंगे जो सेल को रिक्वायर्ड होगा वो पॉलीपेप्टाइड चेन बनाने का। मतलब ये क्या करेंगे, एक पॉलीपेप्टाइड चेन बनाएंगे। लेकिन अब इसमें क्या बोला गया, इस, इसको हम कहेंगे, अब इस स्ट्रक्चर को कहेंगे operon, a set of genes which are unit of gene expression which regulate with structural genes. Structural gene रहेगा जिसे जिस चीज को बनाना है, जब पॉलीपेप्टाइड चेन बनाना है, इसको स्ट्रक्चरल जीन कहते हैं, जिसका एक्चुअल फंक्शन होगा उसको स्ट्रक्चरल जीन। तो स्ट्रक्चरल जीन के साथ में कोई सपोर्टिव वाले जीन्स भी दिए, जैसे कंट्रोलिंग एलिमेंट बोला गया है। कैसे? तो उसमें प्रमोटर ऑपरेटर भी होगा। मान लो ये तीन जो है, तीन चार पाँच, ये तीन सेट, तीन gene, these are the structural gene. लेकिन उनको रेगुलेट करने के लिए कौन करेगा? प्रमोटर एंड ऑपरेटर, जो आगे में प्रमोटर या ऑपरेटर समझने के लिए सिर्फ होंगे। ये जब काम करेंगे तभी ये प्रोटीन बनेगा। मतलब हम कहेंगे कि ये दो जो है ये काम करेंगे या परमिशन देंगे तभी ये बचे चार तीन जीन्स पॉलीपेप्टाइड चेन बनाएँगे। मतलब क्या हो गया अभी कि ये अगर ना हो, प्रमोटर ऑपरेटर ना हो, तो ये जीन कोई काम के नहीं रहेंगे। Means the process in which the DNA form mRNA and mRNA contain lots of set of gene. These genes is set of genes is togetherly known as operon. और बहुत सारे जीन का एक साथ समूह को कहेंगे ओपेरॉन, जो एक पर्टिकुलर फंक्शन काम करता है। क्लियर है? A set of genes which set of genes unit, genes expression, regulation which include structural gene, controlling elements like promoter and operator known as operon. Structural gene code for protein, जैसे अभी देखा मैं तीन चार पाँच था, स्ट्रक्चरल जीन प्रोटीन बनाएँगे by protein synthesis process in the cell. Promoter are the single sequence of DNA start mRNA synthesis. Promoter क्या करेगा, डीएनए से एमआरएनए स्टार्ट करेगा, किसके हेल्प से, आरएनए पॉलीमरेज के हेल्प से। Promoter are the present between the promo operate sorry operator is present between the promoter and structural. Promoter और स्ट्रक्चर के बीच में, मतलब एक और तीन चार पाँच के बीच में क्या था, दो नंबर का था ऑपरेटर। वो ऑपरेटर होगा कि कैसे उसको ऑपरेट करना, प्रमोटर प्रमोट करेगा, हेल्प करेगा, और ऑपरेटर स्टार्ट करेगा। स्टार्ट खुद से नहीं करेगा, स्ट्रक्चरल जीन से करेगा। मतलब हम पढ़ने वाले हैं आगे वाले टॉपिक में, वो हम नेक्स्ट वीडियो में बनाएँगे। अब आते हैं, ये तो प्रमोटर हो गया, ऑपरे प्रमोटर ने प्रमोट कर दिया, हेल्प कर दिया, ऑपरेटर ने स्टार्ट कर दिया, और क्या हो गया, स्ट्रक्चरल जीन ने प्रोटीन बना दिया। लेकिन हमने बता, स्टार्ट पिछले स्लाइड में बताया कि it regulates itself its metabolites of the cell. Cell के मौजूद मेटाबोलाइट्स को रेगुलेट करते हैं, कंट्रोल करते हैं। Repressor, repressor protein are also present which bind attach on operator which region of the operon. Promoter पर अगर रिप्रेसर बाइंड हो गया तो काम करना बंद हो जाएगा। मतलब समझ लो एक तरह की चाबी है, ये ऑपरेटर पे लग गई और टर्न ऑफ कर दी इसने, तो मशीन या प्रोसेस रुक जाएगी, उसको रिप्रेशर कहा जाता है। Regulatory genes are responsible for formation of repressor which in inactive with the operons. Regulatory genes का are responsibility responsible for formation of ये रेगुलेटरी जीन्स, ये ऑपरेटर हो गया, प्रमोटर हो गया, स्ट्रक्चरल हो गया, रिप्रेशर हो गया, लेकिन और एक चौथी आ गई वो है रेगुलेटरी जीन्स। ये रेगुलेटरी जीन्स कंट्रोल करता है कि मशीन को या प्रोसेस को ऑन रखना है या ऑफ रखना है। हम समझेंगे, प्रयास करेंगे अब अभी तो आपको ये जब हम डायग्रामेटिक समझाएंगे आपको तो आपको ये शायद क्लियर हो जाएगा। लैक ओपेरॉन हमको पढ़ना है अगले वीडियो में, तो तक के आप ये सारी चीज़ें कौन सी वाली, ये स्ट्रक्चरल ओपेरॉन क्या है और regulator, regulation of gene expression क्या है, साथ ही साथ हमको ये ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन और ट्रांसक्रिप्शन भी पढ़ लेना है, this one है ना, ये this was transcription भी पढ़ लेना है और ट्रांसलेशन भी समझ लेना है, तब हम आगे बढ़ेंगे और फिर हम लैक ऑपरेन स्टार्ट करेंगे। ठीक है बच्चों, तो पढ़ते रहिए, प्रॉब्लम हुआ होगा तो हमें कमेंट करके बताइए। ठीक है, okay, good day, thank you.